मानो मैं कैटेगरी वाइज प्रॉफिट देखना चाहता हूँ तो मेरे पास प्रोडक्ट टेबल में प्रोडक्ट कैटेगरीज हैं और सेल्स डेटा में मेरे पास प्रॉफिट है। तो हर एक कैटेगरी में मुझे कितना प्रॉफिट हुआ है। अब कैनवास में चार्ट ड्रॉ करने से पहले बेटर होगा कि हम इसे इमेजिन करें। मतलब कि क्या हमें ये कैटेगरीज एक्स एक्सिस पर चाहिए या वाई एक्सिस पर? अगर हमारे पास कैटेगरीज एक्स एक्सिस पे हैं तो हमारे पास वर्टिकल बार्स होंगे, और अगर ये वाई एक्सिस पे है तो हमारे पास हॉरिजॉन्टल बार्स होंगे। मान लेते हैं कि मुझे कैटेगरीज एक्स एक्सिस पर चाहिए, तो इस केस में हम कैटेगरीज को कॉलम्स में रखेंगे। आप देख सकते हैं कि हर एक कैटेगरी का एक कॉलम बन गया है। अब अगर मैं प्रॉफिट को रोज़ में डालता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली सम फंक्शन से एग्रीगेट हो जाएगा और हमें ये वर्टिकल बार्स मिलते हैं, जिनमें प्रॉफिट वाई एक्सिस पे है और कैटेगरीज एक्स एक्सिस पर। यहाँ जानने वाली ज़रूरी चीज़ ये है कि हमें किसको रोज़ में डालना है और किसको कॉलम्स में डालना है। तो आपको आपके एक्स एक्सिस पर जो भी चाहिए होगा उसको हमें कॉलम्स में डालना है और जो आपको वाई एक्सिस पर चाहिए उसको रोज़ में डालना है। अब अगर यहाँ मुझे वर्टिकल बार्स के बजाय हॉरिजॉन्टल बार्स चाहिए तो मुझे बस कैटेगरी को रोज़ में डालना है और प्रॉफिट को कॉलम्स में। तो आप देख सकते हैं कि कैटेगरीज वाई एक्सिस पर हैं और sum of profit X axis पर। अब आपने ये नोटिस किया होगा कि ये bar chart से बाहर जा रहा है और ये शो मी बार के नीचे छिप रहा है। अगर मैं इस चार्ट को रिसाइज करना चाहता हूँ तो मुझे इस चार्ट के एंड पर जाना है जहाँ ये चार्ट ख़त्म हो रहा है और मेरा कर्सर इस आइकन पर चेंज हो जाएगा। तो अब मुझे इसको क्लिक करके होल्ड रखना है और अब हम इसे रिसाइज कर सकते हैं। इसी तरह से मैं चार्ट की वर्टिकल हाइट सेट कर सकता हूँ। चार्ट के एंड पॉइंट पर जाना है और क्लिक करके होल्ड करना है और हाइट एडजस्ट करनी है। तो इस तरह से आप चार्ट को रिसाइज कर सकते हैं। अब जब हमने शो मी बार में इस चार्ट को देखा था तो यहाँ हमने देखा था कि ये हॉरिजॉन्टल bar chart है और इसको बनाने के लिए ज़ीरो या उससे ज़्यादा डायमेंशंस की और एक या उससे ज़्यादा मेजर्स की ज़रूरत होती है। तो आपको हर एक चार्ट बनाने के लिए किस तरह के डेटा की ज़रूरत है, ये इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिल जाएगी।
इस चार्ट के लिए हमें बस एक मेजर चाहिए। तो अगर मैं इस कैटेगरी को रिमूव कर देता हूँ, जो कि डायमेंशन है तो अभी मेरे पास एक मेजर है, जो कि है सम ऑफ़ प्रॉफिट, जिसे ये बार शो कर रहा है। तो इस चार्ट को बनाने के लिए मुझे बस एक सिंगल मेजर की ज़रूरत है, जो कि यहाँ शो मी विंडो में भी दिखा रहा है। अब मैं यहाँ डायमेंशंस ऐड कर सकता हूँ। एक डायमेंशन मैंने कैटेगरी की ऐड करी थी, जिससे कि मुझे तीन बार्स मिले। तो मैं यहाँ और डायमेंशंस ऐड कर सकता हूँ। मानो अब मुझे रीजन वाइज और कैटेगरी वाइज सेल्स निकालनी है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ से रीजन को पिक करके यहाँ ड्रॉप करते हैं। तो हर एक कैटेगरी के लिए मेरे पास चारों रीजन्स हैं और हर एक रीजन के सामने मेरे पास उनकी प्रॉफिट वैल्यू है। अब क्योंकि हमने यहाँ पहले कैटेगरी रखी है, फिर उसके बाद रीजन रखा है तो यहाँ भी पहले हमें फर्नीचर क्लास मिली है, फिर उसके बाद रीजन आया है। इसी तरह ऑफ़िस सप्लाईज, फिर उसके बाद चारों रीजन। अगर आप इस ऑर्डर को चेंज करना चाहते हैं तो आप कैटेगरी को पिक करके यहाँ ड्रॉप कर सकते हैं। और अब आप देख सकते हैं कि हर एक रीजन के लिए हमारे पास तीन कैटेगरीज हैं। तो ये इस चीज़ पर डिपेंड करता है कि हमें अपना डेटा किस तरह से शो करना है। अगर हमें हर एक रीजन में कैटेगरीज एक साथ शो करनी है तो हम कैटेगरी को बाद में पुट करेंगे। और अगर आपको हर एक कैटेगरी के रीजन एक साथ दिखाने हैं तो आपको पहले कैटेगरी पुट करनी पड़ेगी, फिर उसके बाद रीजन। यहाँ पर मेन पॉइंट ये है कि बार चार्ट्स में भी आप बस एक सिंगल डायमेंशन तक रिस्ट्रिक्टेड नहीं हैं। आप डायमेंशंस ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ इस शिप मोड डायमेंशन को भी ऐड कर देता हूँ। तो इससे यहाँ पर मेरे पास और ज़्यादा बार्स हो गए। तो इस तरह से आप इसमें डायमेंशंस ऐड कर सकते हैं और उसके बेस पर कैटेगराइजेशन कर सकते हैं। अब इन्हें रिमूव कर देते हैं। तो ये चार्ट है जो हमारे पास था, रीजन वाइज प्रॉफिट वैल्यूज़, और यहाँ हमें रीजन्स अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में मिल रहे हैं। अब अगर हम इन्हें सम ऑफ़ प्रॉफिट वैल्यू के बेस पर ऑर्डर करना चाहते हैं, मतलब कि जिस भी रीजन में सबसे कम प्रॉफिट है वो सबसे ऊपर होना चाहिए और जिस रीजन में सबसे ज़्यादा प्रॉफिट है वो सबसे नीचे होना चाहिए। तो डेटा को सॉर्ट करने के लिए हमें इस रीजन वेरिएबल पर जाना है।
इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो हम यहाँ ये ऑप्शन देख सकते हैं सॉर्ट। इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये सारे सॉर्टिंग ऑप्शंस आ गए हैं। तो हम इसे data source order, alphabetic order और किसी फील्ड के बेस पर भी सॉर्ट कर सकते हैं। आप इसे मैन्युअली सिलेक्ट कर सकते हैं या आप नेस्टेड सिलेक्ट करके इस सॉर्टिंग पर मल्टीपल रूल्स अप्लाई कर सकते हैं। मतलब कि जैसे आप पहले इसे रीजन के बेस पर सॉर्ट करेंगे, फिर उसे सम ऑफ प्रॉफिट वैल्यू के बेस पर सॉर्ट करेंगे, तो ये नेस्टेड सॉर्ट बन जाएगा। लेकिन अभी हम इसे फील्ड के बेस पर सॉर्ट करना चाहते हैं जो कि है सम ऑफ प्रॉफिट। तो मैं यहाँ फील्ड सिलेक्ट करूँगा तो आप देख सकते हैं कि बैकग्राउंड में चार्ट ऑटोमेटिकली सॉर्ट हो गया है और फील्ड नेम है प्रॉफिट और एग्रीगेशन है सम। आप इसे यहाँ से चेंज कर सकते हैं। हालांकि मैंने प्रॉफिट और रीजन यहाँ पर प्लॉट कर रखे हैं, लेकिन अगर मैं इस फील्ड को सेल्स अमाउंट के बेस पर सॉर्ट करना चाहता हूँ तो मैं ये भी कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ से फील्ड नेम चेंज करके सेल्स पे कर दूंगा और जबकि हम चार्ट में केवल सम ऑफ प्रॉफिट और रीजन ही शो कर रहे हैं, तो हम अभी इसे सॉर्ट बाय प्रॉफिट ही करते हैं। अब एक क्वेश्चन आपके मन में आ रहा होगा कि हमें कब हॉरिजॉन्टल bar charts यूज़ करने हैं और कब वर्टिकल bar charts यूज़ करने हैं। तो इसका कोई ऐसा रूल नहीं है, लेकिन एक कॉमन प्रैक्टिस है कि जब आपके पास कैटेगरीज कम हो, एग्जाम्पल के लिए जैसे यहाँ मेरे पास केवल चार कैटेगरीज हैं, तो ऐसे सिनेरियोज में वर्टिकल bar charts प्रेफर किए जाते हैं। वर्टिकल bar chart को हम कॉलम चार्ट भी कहते हैं। तो जब हमारे पास कम कैटेगरीज होती हैं तो ऐसे में कॉलम चार्ट्स प्रेफर किए जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर हमारे पास तीन से पाँच कैटेगरीज हैं तो ऐसे में हमें वर्टिकल bar chart यूज़ करना चाहिए। लेकिन अगर हमारे पास काफ़ी ज़्यादा कैटेगरीज हैं तो इन सिनेरियोज में हमें हॉरिजॉन्टल bar charts यूज़ करना चाहिए। इसका एक मेन रीज़न ये है कि जब हमारे पास हॉरिजॉन्टल डेटा होता है तो ऐसे में हम कई सारी कैटेगरीज के नाम शो कर सकते हैं, और अगर हमारे पास कई सारी कैटेगरीज हैं और हमने डेटा को वर्टिकली पुट किया है तो ऐसे में हमारे कैटेगरीज के नेम्स आपस में मिल जाएंगे, जिससे कि चार्ट को समझने में दिक्कत हो सकती है।
तो क्योंकि हमारे पास सिर्फ चार कैटेगरीज हैं तो इस चार्ट को कॉलम चार्ट में टर्न करते हैं। मैंने ये आपको पहले बता दिया है कि हम इसे कैसे करते हैं। हमें बस इन पिल्स को रोज़ और कॉलम्स में एक्सचेंज करना है। इसे हम इस टूलबार आइकन पर क्लिक करके भी कर सकते हैं। ये इसका एक शॉर्टकट है। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो रोज़ और कॉलम्स स्वैप हो जाएँगे और हमें यहाँ वर्टिकल कॉलम चार्ट मिल जाएगा। इसी तरह टूलबार में हमारे पास ये सॉर्टिंग ऑप्शंस भी हैं। तो अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो हमारा डेटा पहले से ही इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्टेड था, लेकिन अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो हमारा डेटा डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट हो गया है। तो एक बार आप सॉर्टिंग फील्ड सेट कर लेते हैं तो उसके बाद आप इन बटन्स का यूज़ करके असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में उसे चेंज कर सकते हैं। अब हम लास्ट चीज़ जो डिस्कस करने वाले हैं वो है चार्ट और शीट को रीनेम करना। तो अभी चार्ट का नाम है शीट वन और हमारा शीट का नाम भी है शीट वन। तो अगर आप इस शीट को रीनेम करना चाहते हैं, हम इसे रीनेम करने के लिए इस पर राइट क्लिक करेंगे और रीनेम पर क्लिक करके मैं यहाँ इसका नाम लिख दूँगा bar chart. अब यहाँ शीट का नाम चेंज करते ही हमारे जो चार्ट का नाम है वो भी चेंज होकर bar chart हो गया है। आप इस चार्ट के नाम को चेंज करने के लिए इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे और यहाँ एडिट टाइटल पर क्लिक करेंगे। अब मैं यहाँ जो भी नाम लिखूँगा वो नाम इस चार्ट के ऊपर हमें शो होगा। अभी यहाँ एक वेरिएबल इंसर्टेड है जो कि है शीट नेम। इसका मतलब है कि हमारा शीट नेम जो भी होगा वही हमारा चार्ट टाइटल होगा। अब हम यहाँ कस्टम नेम डालेंगे जो कि है रीजन वाइज प्रॉफिट। अब आप देख सकते हैं कि हमारा चार्ट नेम और शीट नेम दोनों डिफरेंट हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारा chart title same sheet name पर सेट होता है, लेकिन मैंने आपको दिखा दिया है कि आप दोनों को इंडिविजुअली चेंज कैसे कर सकते हैं। आप शीट के नाम को और चार्ट के टाइटल को अलग-अलग रीनेम कर सकते हैं। तो बार चार्ट्स में बस इतना ही। यहाँ अगर शो मी विंडो में जाकर देखें तो यहाँ दो टाइप्स के चार्ट्स और हैं। पहला है साइड बाय साइड बार्स और दूसरा है स्टैक्ड बार्स। हम इन दोनों को मार्क्स कार्ड के बाद डिस्कस करेंगे। और हम चार्ट्स की फॉर्मेटिंग, मतलब कि जैसे हमारे bar chart के बार्स का कलर चेंज करना, ये सब हम आने वाली वीडियोस में देखेंगे।
इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स.